Hello friends, welcome to Taiyariopedia, जहां हम आपको करा रहे हैं Daily Current Affairs. तो अब से हमारे रोज़ Daily Current Affairs की पीडीएफ आपको डेली प्रोवाइड हो जाती है। तो चलिए देखते हैं पहला पॉइंट क्या है। तो cabinet approve national quantum mission to scale up the scientific industrial research development in the quantum technology. तो आपको हम बता दें कि कैबिनेट मिशन में क्वांटम प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में और अनुसंधान विकास को बढ़ावा देने के लिए इस मिशन को मंजूरी किसने दे दी है? तो पीएम नरेंद्र मोदी ने दी है। और यह भी आपको ध्यान रखना है कि भारत इस मिशन को, क्वांटम मिशन को चालू करने वाला भारत का सातवां देश बन गया है। इसके पहले अमेरिका, चीन, कनाडा, ऑस्ट्रिया, फिनलैंड, फ्रांस इस तरीके के मिशन को बढ़ावा दे चुके हैं। तो अपना भारत भी अब इसमें सातवें नंबर पर आ चुका है, जिसने अभी राष्ट्रीय क्वांटम मिशन की शुरुआत की है। और ये शुरुआत किसने की है तो यह आपको ध्यान रखना है, इसका उद्घाटन किया है पीएम नरेंद्र मोदी ने। चलिए देखते हैं next point, union minister Narendra Singh Tomar. Union minister कौन है हमारे यहाँ के? तो ये आपको ध्यान रखना है। नरेंद्र सिंह तोमर ने क्या लॉन्च किया है? Seed traceability portal and mobile app, Saathi app launch किया है। तो केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, इसके लिए इसके रिलेटेड मैंने आपको कल ब्रीफ में जानकारी दे दी थी कि किसके लिए ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। किसानों के लिए यह ट्रेसेबिलिटी ऐप लॉन्च किया है, जिससे किसानों को कोई भी चीज़ की दिक्कत ना हो और वो अपने ऐप के थ्रू ही सारी चीज़ों की जानकारी ले सकें। चलिए देखते हैं next point, India's overtake China become, India's overtake China become most population with 142 crore people and union reports. UN reports के अनुसार चीन को पीछे छोड़कर 142.9 करोड़ लोगों के साथ सबसे अधिक आबादी देश वाला राज्य स्टेट कौन सा बन गया है? तो सबसे अधिक आबादी वाला देश बन गया है अपना भारत। तो ये रिपोर्ट किसने जारी की है? तो संयुक्त राष्ट्र ने यह रिपोर्ट जारी, जारी की है, जो हमारे लिए सबसे चिंता का विषय है जनसंख्या वृद्धि, जिसमें चीन को भी पीछे छोड़ दिया है भारत ने और 142.9 करोड़ के साथ यह सबसे अधिक आबादी वाला देश बनने जा रहा है। तो यह तो बहुत ही बुरी बात है, क्योंकि इसमें जनसंख्या कंट्रोल के लिए हमारे यहाँ कोई भी बहुत ही उचित कदम नहीं उठा रहे, उठा, उठाए जा रहे हैं, जिससे बेरोजगारी भी फैलती जा रही है। चलिए देखते हैं next point, archery world cup. Archery world cup Jyoti Surekha Verma equals qualification world, world record, world record with super one seven one three Turkey, seven one three in Turkey. तो तीरंदाजी विश्व कप 2023, तीरंदाजी विश्व कप 2023 कहाँ हो रहा है? तो उसमें ज्योति टर्की में किया जा रहा है। ज्योति सुरेखा वेन्नम ने तुर्की में शानदार 713 अंक के साथ क्वालिफिकेशन करके क्वालिफाई कर दिया है और विश्व रिकॉर्ड में अपनी बराबरी कर ली है। विश्व रिकॉर्ड में अपनी बराबरी कर ली है किसने? तो इनका नाम आपको ध्यान रखना है, ज्योति सुरेखा। कहाँ पे हुआ है ये? ज्योति सुरेखा वेन्नम, और ये तुर्की में खेला जा रहा है और कितने अंकों के साथ? तो 713 अंकों के साथ इन्होंने अपनी बढ़त बना ली है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो Argentina to replace Indonesia as a FIFA under twenty world cup host. अब पहले क्या हो रहा था? इंडोनेशिया में हो रहा था world cup FIFA under twenty, अब कहाँ किया जा रहा है? यह अर्जेंटीना में किया जा रहा है, क्योंकि वहाँ के जो राष्ट्रपति थे, राज्यपाल थे, उन्होंने इसको होस्ट करने से मना कर दिया था। तो इसी इसी की वजह से इंडोनेशिया में क्या हो रहा है, सारे मैच वॉलीबॉल फुटबॉल वाले ड्रॉ हो गए थे, जिसकी वजह से अब इंडोनेशिया की जगह पे कहाँ किया जा रहा है? अर्जेंटीना में। तो ये आपके एग्जाम के रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अब की under nineteen FIFA world cup कहाँ आयोजित हो रहा है टी ट्वेंटी का, तो वह अर्जेंटीना में हो रहा है। चलिए देखते हैं next point. Eighth eighth India Thailand eighth India Thailand defence dialogue held in Bangkok. कहाँ हो रहा है? बैंकॉक में। बैंकॉक में आयोजित हो रही आठवीं आठवीं भारत थाईलैंड रक्षा वार्ता। रक्षा वार्ता बहुत ही ज़रूरी है अपने भारत और थाईलैंड के बीच में। कितनी तारीख को की जा रही है? आठवीं थाईलैंड हो, हो रही है, जो आपकी 21 अप्रैल को समाप्त की, 21 अप्रैल को समाप्त हुई। तो बैंकॉक में आयोजित होने वाली है यह। फिर चलिए देखते हैं next point. Tata Electronics appoints the Randhir Thakur. Randhir Thakur as a chief executive यानी कि सीईओ एंड मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया है। किसको बनाया है? तो टाटा कंपनी ने रणधीर सिंह ठाकुर को मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंधक निदेशक के रूप में, एमडी के रूप में चुना गया है। तो एमडी और सीईओ कौन बनाए गए हैं? टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स ने। टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के, तो आपको उनका नाम ध्यान रखना है, रणधीर ठाकुर को। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। आशा भोसले, महान गायिका आशा भोसले को किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाने वाला है? तो लता मंगेशकर पुरस्कार से उनको सम्मानित किया जाने वाला है। यह भी पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यह किसकी तरफ से दिया जाता है? तो यह लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार उनकी फैमिली की तरफ से दिया जाता है और वो उन्हीं लोगों को सम्मानित किया जाता है जो इस क्षेत्र में पहले से बहुत ही निपुण हो। चलिए देखते हैं next point. Innovators, engineering, educationalist, sustainable development reformist Sonam Wangchuk honoured with the prestigious Sakonba humanitarian award. तो इनोवेटर, इंजीनियरिंग और शिक्षाविद के क्षेत्र में, इनोवेटर एंड इंजीनियरिंग और शिक्षाविद के क्षेत्र में सतत विकास सुधार के लिए सोनम वांगचुक को, सोनल सोनम वांगचुक को किसके, कौन सा पुरस्कार सम्मानित किया गया है? संतोकबा महान मानवतावादी पुरस्कार। संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित कौन की जा चुकी हैं? तो सोनम वांगचुक को तो मिला है यह। तो ये किस किस क्षेत्र में दिया जाता है ये भी आपको ध्यान रखना है। इनोवेटर, इंजीनियरिंग और शिक्षाविद के क्षेत्र में दिया जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट।
इसरो 22 अप्रैल 22 अप्रैल को पीएसएलवी रॉकेट में सिंगापुर सिंगापुर में 750 किलो वजन उपग्रह टीएल टीएलओएस का प्रक्षेपण करेगा। कहाँ करने वाला है इसरो? 22 अप्रैल को, 22 अप्रैल यानी आज के ही दिन कहाँ करने वाला है? सिंगापुर में 750 किलोग्राम 750 किलोग्राम वजन का टीएल टीएलआईओएस का सेकेंड पार्ट प्रक्षेपण करेगा, सेकेंड पार्ट प्रक्षेपित करने वाला है। चलिए देखते हैं next point. Kenya launch first operational satellite Taifa info space option space rocket, यानी केन्या ने केन्या ने क्या किया है? तो सबसे स्पेस एक्स रॉकेट के माध्यम से अंतरिक्ष में अपना पहला पहला परिचालन पहला परिचालन उपग्रह, तो पहला परिचालन उपग्रह यानी स्वयं से चलने वाला उपग्रह कहाँ है, किसने लॉन्च किया है? तो केन्या ने, केन्या के स्पेस एक्स रॉकेट के माध्यम से इसको लॉन्च किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है। NASA spacecraft capture image Jupiter exclusive astrologist asteroid for the first time. NASA अंतरिक्ष यान में पहली बार बृहस्पति के क्षुद्र ग्रहों की तस्वीरें ली है। तो बृहस्पति के क्षुद्र ग्रह की तस्वीरें आपकी पहली बार नासा ने ली हैं, जो आपको ध्यान रखना है कि ये जुपिटर के क्षुद्र ग्रह की तस्वीरें हैं। कहाँ की हैं? जुपिटर के क्षुद्र ग्रह की तस्वीरें हैं। Maharashtra government announce four percent reservation for the divyang employees in promotion. तो महाराष्ट्र सरकार ने क्या किया है? पदोन्नति में पदोन्नति में दिव्यांग जितने भी कर्मचारी हैं उनको चार परसेंट का आरक्षण देने के लिए घोषणा कर दी है। चार परसेंट का आरक्षण वो एम्प्लॉय क्षेत्र में उनको दिया जाएगा दिव्यांगों को। चलिए देखते हैं next point. Manipur CM Biren Manipur CM Biren Singh Hantabo cultural festival and Kangpokpi. Manipur के मुख्यमंत्री मणिपुर के मुख्यमंत्री कौन है? आपको इनका नाम ध्यान रखना है। मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं बीरेन सिंह। बीरेन सिंह कांगपोकपी हुंदैथो राष्ट्रीय सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया है। तो ये नाम आपको ध्यान रखना है कि ये कहाँ का उत्सव है, तो मणिपुर का है। वहाँ के मुख्यमंत्री की हैं बीरेन सिंह हैं, जिन्होंने कहाँ पे कांगो कांगो कपी में कांगो कपी में हुंदैथो राष्ट्रीय उत्सव का सांस्कृतिक उत्सव का आयोजन किया है। चलिए देखते हैं next point. Transgender Monika Das transgender Monika Das name state icon in the election in Bihar. Transgender Monika Das को बिहार में चुनाव के लिए आइकन नामित किया गया है, राज्य का आइकन नामित किया गया है। तो यह आपको ध्यान और आपको यह भी ध्यान रखना है, हर सरकारी एग्जामों में अब ट्रांसजेंडर को ओबीसी के रूप में लिया जा रहा है। किस रूप में लिया जा रहा है? ओबीसी में। जितना आरक्षण चौदह परसेंट आरक्षण ओबीसी को दिया जाता है, उतना ही आरक्षण किसको दिया जा रहा है? अब ट्रांसजेंडर को दिया जा रहा है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये पॉइंट भी आपको बहुत ही ध्यान रखना है कि मोनिका दास को बिहार में किसके लिए चुना जा रहा है? चुनाव के आइकन के रूप में नामित किया जा रहा है। चलिए देखते हैं next point.
केन्या में, केन्या ने अपना पहला ऑपरेशनल ताइफा लॉन्च किया है। इसके रिलेटेड आपको कुछ ब्रीफली इन्फॉर्मेशन दे दी जाए क्योंकि यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तो पहला है तो इसीलिए बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो चलिए देखते हैं इसके पॉइंट। केन्या ने 15 अप्रैल 2023 को, केन्या ने 15 अप्रैल 2023 को कैलिफोर्निया के वैंडनबर्ग बेस के Elon Musk rocket company SpaceX पे एक रॉकेट अपना पहला ऑपरेशनल कौन सा सैटेलाइट ताइफा लॉन्च किया है। इस उपग्रह का क्या उद्देश्य है, ये किस लिए यह लॉन्च किया गया है, क्यों इसको छोड़ा गया है? तो केन्या को आपदा प्रबंधन और खाद्य सुरक्षा से निपटने के लिए बाढ़, सूखा, जंगल की आग सहित कृषि जितने भी पर्यावरण और जितने भी आपदा प्रबंधन क्षेत्र हैं उनको प्रबंधित करने के लिए और डेटा पर्यावरण को एकत्र करना है। इसीलिए केन्या में 15 अप्रैल को ये कैलिफोर्निया के बेंडन बेस बर्स से एलन मस्क की जो रॉकेट कंपनी है वहाँ से इसको अपना ऑपरेशन सैटेलाइट ताइफा को लॉन्च किया गया है। तो यह सब आपको पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यह सब आपको ध्यान रखने हैं। ये थे आज के 22 अप्रैल के करंट अफेयर जो आज के आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यह सब आपको ध्यान रखना है और सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हमने इसको शॉर्ट से शॉर्ट रखने की कोशिश की है क्योंकि ज़्यादा डीप में जाने से भी कोई मतलब नहीं, क्योंकि आप डेली का डेली इतना याद नहीं कर पाएंगे, इसीलिए हमने सबको छोटे से छोटे टॉपिक में आपको बताया है। चलिए, आपको यदि हमारी वीडियो की लिंक चाहिए तो आप उसको पीडीएफ चाहिए तो आप उसको टेलीग्राम से लिंक डाउनलोड करके उसे देख सकते हैं और बार-बार उसको रिवाइज़ कर सकते हैं। धन्यवाद।